सब्सक्राइब कीजी मेरे चैनल ABC of Gardening and All को और पेल आइकन को दबाना मत भूलिए जिससे आने वाले हर लेटेस वीडियो की जानकरी सबसे पहले आप तक पहुँच सके Hello Friends, सभी को रुतु का नमश्कार और सभी का आपके अपने YouTube चैनल ABC of Gardening and All में स्वागत है Friends, बारिश का मौसम है और मेरे पास कई सारी demands आती है कि हम पौदों का रखराखाव किस तरीके से करें उनकी cutting लगा के उनको propagate कैसे करें, propagation बताईए, रखराखाव बताईए, problems को solution बताईए तो friends, आज अपने एक viewer के demand पर मैं आप लोगों के बीच में एक वीडियो लेकर आई हूँ और आज मैं आप लोगों को बताऊंगी कि हम वोगन वेलिया की cutting किस तरीके से लगाएं, इसके ओपर मेरे पास कई demands आई थी तो आईए, आज देखते हैं हम cutting किस तरीके से लगाएं, तो मैंने एक वीडियो में आप लोगों का परिचा इस न्यू बोगन वेलिया से करवाया था, यह जो मैंने thornless लेकर रही हूँ, इसमें काटे नहीं है, इस बोगन वेलिया की खासियत यह है, कि इसमें काटे नहीं होता है, ठीक है, तो cutting लेने से पहले मैं आपको बताओं कभी भी जब हम cutting लेते हैं, तो हमेशा cutting जो है, पुखता लीजिए, और पुखते का मतलब होता हर plant की अपनी अपनी एक खासियत होती है, लगने की, जैसे कुछ plants कुछ cutting जो हैं, वो सॉफ्ट वुड़ लगती है, कुछ plants ऐसे होते हैं, जिनकी दोनों प्रकार की cutting लग जाती है, तो मेरे पास में है यह बोगन बेलिया, और बोगन बेलिया जो आप देख रहे हैं, काफी उट पटांग तरीके से बढ़ रहा है, तो मैं इसकी pruning भी कर दूंगी और साथ मैं आपको बताओंगी कि cutting किस प्र तो यह देखिए इसमें यह new leaf नीकल रही है, यह new leaf निकल रही है और इस वाली branch में भी यहा बोगन ब्रांच में यहां से निईनी लीव निकलने के चांसे हैं, तो सबसे पहले तो हम को इसको हम पूरा ही कट कर लेंगे, देखे यहां से यह देखिए, कटिंग करने से पहले कभी भी आपका सिजर इसको बहुत अच्छे से आप वॉष कर लीजे मेरा वॉष है और यह देखिए हमने इसकी जो है यह कटिंग ले ली देखिए हमारे बारिश भी स्टार्ट हो गई है तो अब हम इसकी पत्ली-पत्ली पहनिया से काट लेंगे और यह जो है इसको हम हटा कमां देना प्रडाब करना लगा जब द मैं आपको बताती हुआ कि तो हमने कटिंग ले ली और वह आपको पेडों के पास ले चलती हूँ क्या मैं को कटिंग कहां से लेनी में और दो टीन प्लांट की कटिंग और ले लेती हूँ कि यह देखिए यह द्यागूं अब कर देखिए यह दो मुल्स तरेखिए इसमय दूप नहीं है और स Le Gothic तरहे इस तरी के से लगाना है करें दिए बारिष हमारे हैं गिरेंने लग गई हैया मारे पार टीन कटिंग हो गई है इस तरीके करकी बनी हुई कॉंपोस्ट है और इसको अच्छे से मिक्स करके मिक्स कर लिया हमने और यह मेरे पास यह पुराना आइस क्रीम का कंटेनर रखा था और जिसमें काफी सारे बोल्स आपको दिख रहा हूंगे तो मैं इसे अच्छे से मिक्स करके अब बारिश टेज हो रही है तो इस तरीके से आप अपनी कटिंग लगा दीजे और अभी ऐसा रखिए कि इसको बारिश का पानी मिलते रहे और फिर मैं आपको इसके अपडेट जरूर दिखाऊंगी तो फ्रेंड्स अगले वीडियो के साथ मैं आप लोगों के बीच में फिर आती हूं तब तक के लिए पाय पाय थैंक्स वर वाचिंग हैपी गार्डनिंग